नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बेरोजगार युवाओं को Hemant सरकार देगी एक हजार रुपये महीना। छात्रों की पढ़ाई से लेकर रोजगार तक की चिंता करते हुए राज्य सरकार ने चार नई योजनाएं तैयार की है, जिनकी घोषणा स्थापना दिवस के मौके पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा की जाएगी। इन योजनाओं में न सिर्फ छात्रों की पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था होगी, बल्कि इस दौरान बाहर रहने के लिए खर्च का वहन भी राज्य सरकार करेगी। छात्रों को आने जाने के लिए परिवहन भत्ता भी देगी और प्रशिक्षण के बाद रोजगार नहीं मिलने की स्थिति में एक साल तक बेरोजगारी भत्ता का भी प्रावधान किया गया है। इस योजनाओं के साथ साथ राज्य कैबिनेट की बैठक में गुरुवार को चौंतीस प्रस्तावों को स्वीकृति प्रदान की गई है। बता दें, रोजगार नहीं मिलने की स्थिति में एक हज़ार रुपये की प्रोत्साहन राशि मिलेगी। इस योजना के तहत छात्रों को युवाओं का कौशल विकास किया जाएगा। इसके तहत प्रशिक्षण केंद्र की प्रखंड स्तर पर कमी थी, जिसके लिए खाली पड़े सरकारी भवनों और स्कूलों के इस्तेमाल की अनुमति दी गई है। Jharkhand की राजधानी Ranchi समेत आसपास के जिलों में धीरे धीरे गुलाबी ठंड ने फिजा बदल दी है। सुबह और देर शाम ठंड का प्रकोप बढ़ने लगा है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि पूरे Jharkhand में आज से कनकनी बढ़ने लगेगी। सुबह कोहरा के बाद मौसम साफ रहेगा, जबकि 11 नवंबर से बादल छंटने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक ने बताया है कि आज से Jharkhand के कई हिस्सों में बादल छंटने लगेंगे, जिसका असर ठंड पर भी पड़ेगा। उन्होंने बताया है कि इस वर्ष पश्चिमी दिशा से हवा के बहाव का असर देखने को मिलेगा और रिकॉर्ड तोड़ने वाली ठंड 15 दिसंबर से लेकर 15 जनवरी के बीच होगी। लातेहार पुलिस को नक्सलियों के खिलाफ बड़ी सफलता। Jharkhand की लातेहार पुलिस को गुरुवार को नक्सलियों के खिलाफ बड़ी सफलता मिली है। लातेहार जिला के गारू थाना क्षेत्र अंतर्गत पीरी जंगल में नक्सलियों के खिलाफ पुलिस द्वारा सर्च ऑपरेशन चलाया गया। इसमें पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। सर्च ऑपरेशन के दौरान सुरक्षा बलों को पीरी के गनखाइड़ जंगल से इंसास राइफल, मैगजीन समेत भारी मात्रा में विस्फोटक बरामद हुआ है। इससे तीन दिन पहले यहां नक्सलियों के बीच मुठभेड़ भी हुई थी। बता दें, लातेहार एसपी के निर्देशानुसार नक्सल प्रभावित इलाकों में नक्सलियों के खात्मे के लिए नक्सल विरोधी अभियान चलाया जा रहा है। गुरुवार को सीआरपीएफ एवं जिला पुलिस की संयुक्त कार्रवाई में नक्सलियों द्वारा छिपा कर रखी गई इंसास राइफल, मैगजीन और अन्य विस्फोटक बरामद किए गए। इस अभियान में 214वीं बटालियन के कमांडेंट केडी जोशी शामिल हैं। मैट्रिक स्तरीय परीक्षा के लिए 21 नवंबर तक करें आवेदन। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित होने वाले मैट्रिक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन अब 21 नवंबर तक भरे जाएंगे। पहले इसकी अंतिम तिथि गुरुवार को खत्म हो रही थी। आयोग ने तकनीकी कारणों से ऑनलाइन आवेदन की तिथि बढ़ाने की घोषणा गुरुवार को की है। इस प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन भरने वाले अभ्यर्थी 14 नवंबर तक परीक्षा शुल्क का भुगतान कर सकेंगे। वहीं ऑनलाइन आवेदन में किसी प्रकार का संशोधन 26 से 29 नवंबर के बीच होगा।
Jharkhand cabinet ने मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन व गुरुजी क्रेडिट कार्ड पर लगाई मुहर। Jharkhand मंत्रालय में गुरुवार को मंत्रिपरिषद की बैठक हुई। cm Hemant सोरेन की अध्यक्षता में हुई बैठक में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। मुख्यमंत्री सारथी योजना अंतर्गत Jharkhand के युवाओं को प्रखंड स्तर पर रोजगार उन्मुखी कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए योजना की स्वीकृति दी गई। वहीं स्पेशल ऑक्सिलरी पुलिस सैप की दोनों वाहिनियों का कार्यकाल दिनांक इकतीस पाँच दो हज़ार सत्ताईस तक विस्तारित करने की स्वीकृति दी गई। वहीं Jharkhand के विद्यार्थियों को इंजीनियरिंग, मेडिकल, विधि, जनसंचार, fashion designing, fashion technology, hotel management, chartered accountant से संबंधित प्रवेश परीक्षा की तैयारी के लिए निःशुल्क कोचिंग की व्यवस्था को लेकर मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना की स्वीकृति दी गई। वहीं Jharkhand में गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना को भी लागू करने की स्वीकृति दी गई है। 1932 खतियान ही स्थानीयता का आधार। राज्य सरकार 1932 के खतियान को ही प्रदेश की स्थानीयता नीति का आधार बनाएगी। Jharkhand में स्थानीय वही माना जाएगा जिनका नाम या जिनके पूर्वजों का नाम 1932 या इसके पूर्व हुए जमीन के सर्वेक्षण खतियान में दर्ज है। स्थानीयता के दायरे में आने वाले का जल, जंगल, जमीन या तमाम प्राकृतिक संसाधनों पर पूरा अधिकार होगा। नदियों, झीलों और मछली पालन में उनकी पूरी हिस्सेदारी होगी। भूमिहीन व्यक्तियों के मामले में स्थानीय व्यक्ति की पहचान ग्राम सभा द्वारा उसकी संस्कृति, स्थानीय रीति रिवाज और परंपरा के आधार पर किया जाएगा। जो व्यक्ति या जिनके पूर्वज Jharkhand में 1932 या उसके पूर्व से रहते हो परंतु खतियान के अनुपलब्ध रहने तथा अपठनीय होने के कारण या अन्य किसी वैध कारण से जमीन के कागजात नहीं दिखा पा रहे हो तो उनके मामले में ग्राम सभा को उनके स्थानीय निवासी होने की पहचान का अधिकार होगा। कोलकाता हाईकोर्ट से Jharkhand के तीन विधायक को मिली जमानत। कोलकाता कैश कांड में फंसे Jharkhand के तीन विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी, नमन बिक्सल कोगाड़ी और राजेश कच्छप को कोलकाता हाईकोर्ट से कुछ शर्तों के साथ जमानत मिल गई है। इसके साथ ही कोलकाता में रहने की उनकी बाध्यता अब खत्म हो गई। अब तीनों विधायक Jharkhand लौट सकते हैं। संभावना है कि तीनों विधायक शुक्रवार को Ranchi पहुंचकर Jharkhand विधानसभा के विशेष सत्र में भाग ले सकते हैं। न्यायाधीश जयमाल्य बागची एवं न्यायाधीश अजय कुमार गुप्ता की खंडपीठ ने तीनों विधायकों की जमानत याचिका मंजूर करते हुए उन्हें Jharkhand जाने की अनुमति दे दी है। विधायकों के अधिवक्ता अयन भट्टाचार्य ने बताया है कि इससे पहले हाईकोर्ट ने 17 अगस्त को उनके मुवक्किलों को तीन महीने के लिए अंतरिम जमानत दी थी। आजसू ने 17 नवंबर को राज्यव्यापी आंदोलन करेगा। आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने Hemant सरकार पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि नियोजन नीति में उन्होंने खतियान के अस्तित्व को मिटा दिया है। साथ ही कहा है कि पिछड़ों के साथ धोखा हुआ।
आजसू पार्टी कभी हक मारी बर्दाश्त नहीं करेगी। उन्होंने आगामी 17 नवंबर को राज्यव्यापी आंदोलन का ऐलान किया है। बता दें, Ranchi के बोड़िया में आयोजित कांके विधानसभा स्तरीय बैठक में कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने कहा है कि वर्तमान सरकार 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति की बात कर रही है, लेकिन नियोजन नीति को लेकर एक शब्द भी नहीं बोल रही। नियोजन नीति में तो इन्होंने खतियान के अस्तित्व को ही मिटा दिया है। Jharkhand स्थापना दिवस पर 100 करोड़ का फंड की मांग। Jharkhand के वीर शहीद बिरसा मुंडा और शहीद सिद्धू मुर्मू के वंशजों के लिए 100 करोड़ रुपए का फंड बनाने की मांग राष्ट्रपति से की गई है। आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष सालखन मुर्मू ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से यह मांग की है। Jharkhand स्थापना दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Jharkhand आगमन से पहले पूर्व सांसद ने यह मांग की है। बता दें, सालखन मुर्मू ने राष्ट्रपति को चिट्ठी लिखी है कि वीर शहीद बिरसा मुंडा और वीर शहीद सिद्धू मुर्मू के वंशजों के लिए दो अलग अलग ट्रस्ट का गठन करते हुए केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा कम से कम 100 करोड़ रुपए का एक फंड बनाया जाए। उन्होंने कहा है कि यह उन वीर शहीदों के वंशजों का सम्मान होगा, इससे उन्हें न्याय मिलेगा, उनकी सुरक्षा और समृद्धि सुनिश्चित होगी। रामगढ़ में आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम। रामगढ़ जिले के मांडू प्रखंड अंतर्गत लइयो उत्तरी पंचायत के लुगू बाबा फुटबॉल मैदान में गुरुवार को आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन किया गया। समारोह के संबोधन करते हुए डीसी माधवी मिश्रा ने कहा है कि सरकार जनता को सुविधा पहुंचाने के लिए सरकार आपके द्वार कार्यक्रम लेकर आई है, ताकि सरकार की विभिन्न महत्वाकांक्षी योजनाओं की जानकारी लोगों तक पहुँच सके। लोग जानकारी के अभाव में सरकार की कई महत्वाकांक्षी योजनाओं का लाभ नहीं ले पाते हैं। सरकार ने प्रचार प्रसार कर हर व्यक्ति तक लाभ पहुंचाने का संकल्प लिया है। Jharkhand विधानसभा का विशेष सत्र में भाजपा व झामुमो में होगी भिड़ंत। राज्य में स्थानीयता को परिभाषित करने के लिए 1932 के खतियान को आधार बनाने की तैयारियों को पूरा करते हुए सत्ताधारी गठबंधन ने गुरुवार को तैयारियों को अंतिम रूप दिया है और तय किया है कि शुक्रवार को विशेष सत्र में विपक्ष को करारा जवाब दिया जाएगा। मुख्यमंत्री आवास पर cm Hemant सोरेन की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में सत्ताधारी गठबंधन ने विधायकों की बैठक हुई, जिसमें एकमत से सभी ने 1932 के खतियान को लागू करने के फैसले का स्वागत किया। मुख्यमंत्री को विधायकों ने विश्वास दिलाया है कि इस मुद्दे पर सरकार को सभी का साथ मिलेगा। वहीं झामुमो, कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल के घोषणा पत्र में भी 1932 के खतियान को समर्थन देने का जिक्र है। मनी लॉन्ड्रिंग में छह लोगों के खिलाफ चार्जशीट जारी। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपित निलंबित आईएएस पूजा सिंघल, सीए सुमन कुमार और बर्खास्त जेई राम विनोद प्रसाद सिन्हा की न्यायिक हिरासत अवधि बढ़ा दी गई है। गुरुवार को तीनों आरोपितों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ईडी की विशेष अदालत में पेश किया गया।
अदालत ने सभी की हिरासत अवधि 17 नवंबर 2022 तक बढ़ा दी है। बता दें कि Jharkhand के खूंटी में हुए मनरेगा घोटाला मामले की ईडी जांच कर रही है। ईडी ने पूजा सिंघल के खिलाफ कार्रवाई करते हुए सीए सुमन कुमार के आवास से उन्नीस करोड़ रुपए बरामद किए थे। इसके बाद ईडी ने दोनों को गिरफ्तार करते हुए जेल भेज दिया था। इससे पहले कनीय अभियंता राम विनोद प्रसाद सिन्हा को मामले में बर्खास्त कर दिया गया है। Jharkhand इलेक्ट्रिक वाहन नीति से मिलेगा लाभ। हेमंत सोरेन सरकार द्वारा तैयार की गई Jharkhand इलेक्ट्रिक वाहन नीति की इस समय बहुत चर्चा कर रही है। Jharkhand सरकार ने इस इलेक्ट्रिक वाहन नीति को 7 अक्टूबर 2022 को सार्वजनिक किया था। यह लोगों को वाहन खरीदने के लिए प्रोत्साहन देने वाली नीति है। इस नीति के अनुसार कोई भी राज्य में एक नया इलेक्ट्रिक वाहन खरीदेगा उसे डेढ़ लाख रुपए तक की प्रतिपूर्ति मिलेगी। इलेक्ट्रिक स्कूटर या बाइक की कीमत में दस हज़ार रुपये, वहीं इलेक्ट्रिक कार पर तीस हज़ार रुपये और इलेक्ट्रिक बस पर बीस लाख रुपए तक की छूट दी जाएगी। बोकारो के सदर अस्पताल में ऑक्सीजन के अभाव में मरीज की मौत। बोकारो सदर अस्पताल की चिकित्सीय व्यवस्था में कोई सुधार होता नहीं दिख रहा है। आए दिन डॉक्टरों और कर्मचारियों की लापरवाही की वजह से मरीजों को इलाज में भी भारी परेशानी हो रही है। इसी लापरवाही से मरीजों की जान तक जा रही है। बता दें, गुरुवार की सुबह अस्पताल में ऑक्सीजन नहीं मिलने से बालीडीह निवासी तैंतालीस वर्षीय मिथिलेश रजवार की मौत हो गई। मौत की खबर मिलते ही मृतक की पहचान के लोग अस्पताल पहुंचे और इलाज में लापरवाही का आरोप लगाते हुए जमकर हंगामा किया। हंगामे की जानकारी मिलने के बाद civil surgeon doctor Abhay Bhushan Prasad अस्पताल पहुंचे और स्वजनों से घटना की जानकारी लेने के बाद उचित कार्रवाई का भरोसा दिया है। राज्य स्तरीय एकलव्य विद्यालय खेलकूद प्रतियोगिता शुरू। तीन दिवसीय राज्य स्तरीय एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय खेलकूद प्रतियोगिता 2022-23 का गुरुवार को dumka के बिरसा मुंडा आउटडोर स्टेडियम में शुभारंभ हुआ। छात्राओं को संबोधित करते हुए सांसद सुनील सोरेन ने कहा है कि पहले जब बच्चा खेलता था तो उसे टोका जाता था कि खेल कर क्या फायदा होगा, लेकिन अब समय बदल गया है। खेल के माध्यम से हम लोग आगे बढ़ सकते हैं, अपने लाइफ को सेटल कर सकते हैं और जीवन स्तर को भी सुधार सकते हैं। इसलिए खाना जितना ज़रूरी है, खेल भी उतना ही ज़रूरी है। सड़क से लेकर जंगल तक फोर्स के आधिपत्य में होगा एसपी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के उलिहातू और खूंटी आने से पहले ही खूंटी के सड़क से लेकर जंगलों का चप्पा चप्पा पुलिस के आधिपत्य में होगा। पुलिस और पैरामिलिट्री फोर्स लगातार चार दिनों तक खूंटी के नक्सल और उग्रवाद प्रभावित इलाकों में ऑपरेशन चलाना शुरू कर दिया है। अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी अभियान तेज कर दी गई है। उलिहातू से खूंटी तक सड़क के किनारे सभी घरों का सत्यापन किया जा रहा है। ये बातें खूंटी के एसपी अमन कुमार ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कही। एसपी ने बताया है कि पुलिस मुख्यालय से काफ़ी संख्या में वरीय पुलिस पदाधिकारियों समेत काफ़ी संख्या में पुलिस बल भेजे जा रहे हैं। इसके अलावा पैरामिलिट्री फोर्स की विभिन्न बटालियन की तैनाती भी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के आगमन को लेकर की जा रही है।
बीजेपी ने Hemant सरकार को घेरने की बनाई रणनीति। भारतीय जनता पार्टी ने Hemant सरकार के द्वारा Jharkhand विधानसभा के विशेष सत्र के दौरान शुक्रवार को लाए जा रहे 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति और 27 प्रतिशत ओबीसी आरक्षण संबंधी विधेयक की आलोचना करते हुए कहा है कि सरकार की मंशा ठीक नहीं है। यदि मंशा ठीक होती तो आज से छः महीने पहले सदन में मुख्यमंत्री द्वारा दिए गए बयान और उसके बाद लिए गए फैसले में अंतर नहीं होता। गुरुवार शाम को हुई बीजेपी विधायक दल की बैठक में लिए गए फैसले की जानकारी देते हुए पार्टी के मुख्य सचेतक बिरंची नारायण ने कहा है कि पार्टी के सभी विधायक 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति और 27 प्रतिशत ओबीसी आरक्षण पर सहमत है, मगर विधेयक में जिस तरह से त्रुटियाँ हैं उसे दूर किए बिना इसे सदन में लाना उचित नहीं है। 1932 से लेकर 2022 तक का ख्याल रखेगी सरकार, मंत्री बन्ना गुप्ता। Jharkhand के लिए शुक्रवार 11 नवंबर की तारीख बेहद खास होने वाली है। इस दिन Hemant सरकार 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति और ओबीसी आरक्षण से जुड़े बिल को विधानसभा से पास कराएगी। इन दोनों बिल के अलावा राज्य में राष्ट्रपति शासन की जरूरत से जुड़े रघुवर दास के बयान पर मंत्री बन्ना गुप्ता, मंत्री आलमगीर आलम और मंत्री जगरनाथ महतो ने प्रतिक्रिया दी है। बता दें, संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि शुक्रवार को विशेष सत्र बुलाया गया है। 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीयता और ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण से जुड़ा बिल शुक्रवार को सदन में पारित होगा। उस पारित बिल को केंद्र सरकार को भेजा जाएगा। उन्होंने कहा है कि दोनों बिल में सारी बातों का जिक्र होगा, जिन्होंने विपक्ष से आग्रह किया है कि राज्य हित में दोनों बिल को पास कराने में समर्थन करे। फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया का फैसला, बरकरार रहेगी सीटें। Jharkhand के लगभग एक दर्जन फार्मेसी संस्थानों को राहत मिली है। फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने संस्थानों के निरीक्षण के बाद इन संस्थानों की सीटें घटा दी थी, लेकिन संस्थानों की अपील के बाद काउंसिल ने इनके द्वारा शपथ पत्र देने के बाद इनकी पूर्व की सीटें बहाल रखने पर अपनी सहमति दे दी है। फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने कई चरणों में संस्थानों के निरीक्षण के बाद रिपोर्ट के आधार पर विभिन्न कमियाँ होने के कारण वर्ष 2022-23 के लिए सीटें घटा दी थी। Jharkhand की स्पेशल थाली में मड़ुआ रोटी पीठा। भोजन किसी भी क्षेत्र की पहचान और संस्कृति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। हम जो खाते हैं उससे जाने भी जाते हैं। Jharkhand के पारंपरिक व्यंजनों की बात करें तो ये भी अपने आप में अनूठे हैं। बता दें, Jharkhand के आदिवासियों की भोजन प्रणाली में स्थानीय संस्कृति और परंपराओं की गहराई की झलक भी मिलती है। Jharkhand के पारंपरिक भोजन अत्यंत समृद्ध है, जिसमें कैल्शियम, लौह, खनिज और विटामिन की अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए यहाँ के लोग जंगली या उगाई गई कई किस्मों की सब्जियाँ और कंद जैसी चीज़ों को भी ऐड करते हैं। स्टडी में यह बात भी सामने आई है कि आदिवासी भोजन रोग और शारीरिक विकृति से रक्षा करता है और हाई लेवल इम्यूनिटी प्रदान करने में सक्षम है।
दीपक कुमार प्रधान का निधन, अर्जुन मुंडा ने जताया शोक। Jharkhand की पूर्व मंत्री व सिमडेगा विधानसभा की पूर्व विधायक बिमला प्रधान के पति स गोड्डा आदिवासी महासभा Jharkhand प्रदेश के मुख्य संरक्षक सेवानिवृत्त जेल अधीक्षक दिलीप कुमार प्रधान का निधन हो गया। उनके निधन पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा व सिमडेगा विधायक भूषण बाड़ा सहित अन्य संगठनों के नेताओं और जनप्रतिनिधियों ने भी शोक व्यक्त किया है। Ranchi से स्वर्गीय प्रधान का पार्थिव शरीर शाम पाँच बजे विधायक आवास केला घाघ रोड में लाया गया। ग्यारह नवंबर को सुबह नौ बजे पालमाड़ा नदी में अंतिम संस्कार किया जाएगा। Ranchi लोहरदगा मेमू ट्रेन का बदला समय। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के बिलासपुर मंडल अंतर्गत बिलासपुर चांपा रेलखंड स्थित जयरामनगर स्टेशन एवं लतिया स्टेशन पर नॉन इंटरकॉलिंग कार्य के कारण Hatia Lokmanya Tilak terminus Hatia express train 11 से 14 नवंबर 2022 तक रद्द रहेगी। इसके अलावा 12 नवंबर को Ranchi लोहरदगा Ranchi मेमू ट्रेन के समय सारणी में बदलाव किया गया है। बीजेपी का विरोध प्रदर्शन। राज्य सरकार की नीतियों के खिलाफ भाजपा ने खुटपानी प्रखंड कार्यालय के समक्ष मंडल अध्यक्ष सुदामा मायबोरू की अगुवाई में धरना प्रदर्शन किया। धरना में पहुँचे जमशेदपुर महानगर के पूर्व अध्यक्ष नंदजी प्रसाद ने कहा है कि Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार के कार्यकाल में घोटाला और भ्रष्टाचार सीमा पार कर चुका है। सरकार की गलत नीतियों का खामियाना आम जनता भुगत रही है। जमशेदपुर महानगर के पूर्व अध्यक्ष नंदजी प्रसाद ने कहा है कि हेमंत सोरेन सरकार मुफ्त बिजली, पाँच लाख युवाओं को रोजगार, पढ़े लिखे युवाओं को हर माह बेरोजगारी भत्ता, दो लाख का किसान ऋण माफी जैसे अनेक वादे कर सत्ते में आई है, परंतु इसे पूरा करने में नाकामी रही। Ranchi में अड़तीस पुलिस अधिकारियों का तबादला। Ranchi एसएसपी किशोर कौशल ने पुलिस केंद्र में अपने पदस्थापना के इंतजार में बैठे अड़तीस पुलिस अधिकारियों की पोस्टिंग की है। इसमें पुलिस केंद्र में अपने पदस्थापना के इंतजार में बैठे जॉन मुर्मू को रिम्स सुरक्षा का प्रभारी बनाया गया। वहीं नामकुम थाना के सब इंस्पेक्टर राजीव कुमार को कांके थाना और कांके थाना के अवर निरीक्षक रामेश्वर बारी को मेसरा ओपी में ट्रांसफर किया गया है। पलामू के जिला स्कूल में छात्र छात्राओं ने किया हंगामा। इंटर का रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरने को लेकर पलामू जिला स्कूल में विद्यार्थियों एवं उनके अभिभावकों ने हंगामा किया। इस दौरान प्रभारी आचार्य को महिलाओं ने पीटा भी। विद्यालय के प्रभारी आचार्य करुणा शंकर तिवारी के तानाशाही रवैया व दुर्व्यवहार से विद्यार्थी व उनके अभिभावक आक्रोशित थे। आरोप है कि इस विद्यालय में अध्ययनरत कई छात्राओं की माओ ने प्रभारी प्राचार्य की पिटाई कर दी। इसके बाद पुलिस वहां पहुँची और प्राचार्य को थाने ले गई। पूछताछ के बाद उन्हें छोड़ दिया गया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.